आईपियल 2017 में चमपने वाले पांडिया ब्रदर्स हारदिक और क्रुणाल की जोड़ी को क्रिकेट प्रेमी नहीं भूले होंगे हारदिक पांडिया तो सीनियर नैशनल टीम में अपनी जगा बना ही चुके हैं और अब क्रुणाल पांडिया का भारत एटीम में चैन हुआ है इस चैन के साथ ही क्रुणाल अपने सपने के करीब पहुँच गए है हाला कि उनका अंतिम लक्ष अपने छोटे बाई हारदिक के साथ एंग्लैंड में 2019 का विशुकप खेलना है क्रुणाल ने साथ अफरिका में सीमित ओवरो की सिरीज के लिए एटीम में चैन के बाद कहा लक्षे यहां मेहच कुछ मैचों के लिए भाते टीम का प्रतिनेदे तो करना ही नहीं बलकि लंबे समय तक खेलना है अगर मैं और हार्दिक साथ में 2019 विशुकप में एक साथ खेल पाएं तो ये मेरे सबने के साकार होने जैसा होगा लेकिन इस समय ध्यान भारत एटीम के लिए अच्छा करने पर लगा है वहीं हार्दिक ने अपने बड़े भाई का भारत की एक टीम में चैन होने की ख़बर मिलने के बाद उने एंटिगा से फोन किया क्रुनाल ने कहा हार्दिक बहुत खुश था उसने मुझे फोन करके कहा कि तुम करीब पहुँच रहे हो भारत के लिए खेलने के बाद उसे शीर सिस्तर के क्रिकेट की थोड़ी जानकारी है और मैं बारिकियों पर हमेशा उससे चर्चा करता हूँ अपने भाई से करीबी कोई और नहीं हो सकता अब इन दोनों के फैंस को उमीद है कि जल्दी टीम इंडिया में दोनों पांडिया भाईयों का जलवाद देखने को मिलेगा एनमेफ न्यूस के रिपोर्ट